Good morning everyone, welcome to Streecorner. मैं हूं आपकी फ्रेंड आराधना। आज मैं बेड पे ही बैठ के पढ़ रही हूँ क्योंकि छोटी बच्ची जो है मेरी, उसको कल का वैक्सीन मैंने लगवाया है और वो अपना हाथ पैर बिल्कुल नहीं हिला पा रही है, बहुत वो पेन में है। तो गिया उसके ऊपर ना चढ़ जाए इसके वजह से उसके पास ही बैठी हूँ क्योंकि वो बार बार रो भी रही है। आप लोग अक्सर पूछते हैं ना कि मैं इतना पॉजिटिव कैसे रहती हूँ। मेरा पॉजिटिव रहने का सिर्फ एक ही फंडा है कि मैं चीज़ों को लंबा लेके नहीं चलती हूँ, खींचती नहीं हूँ। प्रॉब्लम्स मेरे साथ भी हैं, हर किसी के पास, चाहे आप हाउसवाइफ हो, आप वर्किंग वीमेन हो, हर किसी के पास अपनी अपनी परेशानियाँ हैं। पर जब मैं रात में सोने जाती हूँ ना, तो जो भी प्रॉब्लम है उसको मैं शॉर्ट आउट करके तब सोती हूँ। अगर जो चीज़ें आप सुलझा लेती हैं या तो उनको ठीक कर लीजिए, अगर कुछ चीज़ों को आप नहीं सुलझा सकती हैं उनको वहीं छोड़ दीजिए, उनको let go करिए और फिर जब अगले मॉर्निंग आप उठती हैं तो फ्रेश माइंड से उठिए। आपके हस्बैंड से, इन लॉ से, ननद से, मतलब किसी से भी अगर आपका कोई इशू हुआ है तो अगर आपके ही सॉरी बोल देने से वो चीज़ें सुलझ जा रही हैं तो उनको सुलझा लीजिए, क्योंकि आपको अपने माइंड को फ्रेश रखना है। अगर किसी से हमारी कोई बहस हो जाती है तो हम पूरे दिन परेशान रहते हैं, अंदर से उलझे हुए रहते हैं। तो अपनी उलझन ना बढ़े उसके लिए आप ही छोटे बन जाइए और अपनी चीज़ों को सुलझा करके अपना काम निकलवाना सीखिए। आपको स्मार्ट वर्क करना सीखना है। एग्ज़ाम्पल के लिए अगर आप कोई रबर बैंड लेती हैं, आप उसको जितना खींचेंगी वो उतना ही फैलेगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि वो इतना फैल जाएगा कि वो यूज़लेस हो जाएगा या फिर वो टूट जाएगा। तो आपको अपनी चीज़ों को, अपनी परेशानियों को अपने साथ लेकर के नहीं चलना है। उनको इतना मत फैलाइए कि वो आपको ही परेशान करें। अगर वो सुलझ पा रही हैं तो सुलझाइए, वरना उनको वहीं छोड़ दीजिए। मैं अपनी जिम्मेदारियां अच्छे से इसीलिए निभा पाती हूँ क्योंकि मैं चीज़ों को लेकर के नहीं चलती हूँ। मैं भी इंसान हूँ, मेरे साथ भी कुछ ना कुछ होता ही रहता है। चीज़ें मुझे भी बुरी लगती हैं, मुझे भी हर्ट करती हैं, बट ऐसा नहीं है कि मैं उन सब चीज़ों को लेकर के चले जा रही हूँ। जो भी होता है मैं रात को सोने से पहले चीज़ों को ठीक कर देती हूँ। अगर नहीं ठीक होती तो उनको छोड़ देती हूँ मैं, और फिर नेक्स्ट मॉर्निंग मैं हमेशा फ्रेश माइंड से ही उठती हूँ। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आप लोग को पसंद आया हो, और अगर कुछ भी सजेशन आप लोग के पास मेरे लिए हो तो प्लीज़ मुझे भी दीजिएगा वो सजेशंस। मिलते हैं फिर कल के वीडियो में।